हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे nys vs bt के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की तीन से चार teams plus weather news plus कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग रहेगी, कौन सी टीम रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, ये सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करेंगे, प्लस साथ में बाई की पिक्स शेयर करने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट है, बट उससे पहले इसे जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो जो वेन्यू रहेगा वो है यहाँ पे शेख जायद अबू धाबी स्टेडियम। बाकी वेदर क्लियर है और रेन, रेन का कोई भी चांस नहीं है। इन्वेस्टमेंट मीडियम कर सकते हो क्योंकि टी टेन मैच में हमेशा से बोलता हूँ कि रिस्की रहते हैं। और थोड़े से पॉइंट्स टेम में पॉइंट्स में थोड़ा बहुत चेंजेस ये है कि कोई बॉलर अगर दो विकेट लेता है उसे एक्स्ट्रा पॉइंट जरूर मिलते हैं, आठ या चार पॉइंट एक्स्ट्रा मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं दो विकेट मिलने पे यहाँ पे टी टेन में ये फायदा मिलता है बॉलर को, दो विकेट मिलने पे वैसे जनरली मिलते हैं। अगर दो विकेट ले तो पच्चीस पच्चीस पॉइंट मिलते हैं, बोल्ड अगर करा हुआ एल बी डब्ल्यू किया तो थर्टी थ्री पॉइंट मिलते हैं। और यहाँ पे क्या है कि अगर आप दो विकेट लोगे जो नॉर्मल पॉइंट मिलते हैं वो तो मिलेंगे, और साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा पॉइंट है दो विकेट लेने के वो ज़रूर मिलते हैं। और ध्यान रख के चलना इस चीज़ को। और इसमें थर्टी रन पे वो सेम जो होता है टी टेन का वो है, फो, फो, वही होगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो पॉइंट लेवल पे हल्के फुल्के चीज़ें, बट उतना कोई पॉइंट्स का इंपैक्ट पड़ने वाला है नहीं, क्योंकि आपको सही प्लेयर लेने और टॉप ऑर्डर के प्लेयर पिक करो और मेन बॉलर जो रहेंगे उनको। बाकी अगर बाकी टीम कौन सी जीतेगी, बहुत कोई भी टीम विन कर सकती है कि टी टेन मैच आप किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, क्योंकि सिर्फ एक प्लेयर का गेम होता है, वो सकता है सिर्फ एक प्लेयर की चलने की जरूरत होती है और वो गेम को वन साइड कर देता है। फॉर्मेट है टी टेन का, दस दस ओवर का, एक्सपेक्टेड स्कोर एक सौ बीस है, उससे ऊपर देखने को मिल सकता है। बाकी nys की टीम के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे उससे पहले बाई की पिक जो रहने वाले उसमें शाकिब अल हसन, जॉर्डन थॉम्पसन, आमिर और शिफर्ड को आप बाई कर सकते हो। तो चार बाई की पिक इस मैच में आपके लिए रहने वाली है। बाकी nys की टीम के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी, पॉल स्टर्लिंग, आपने डेफिनेटली देखा होगा पॉल स्टर्लिंग को, जो कि आयरलैंड के लिए ओपनिंग करता है और वर्ल्ड कप भी इसका अच्छा रहा था, तो अपनी टीम में जरूर लेना। और ऐसा प्लेयर है, डिस्ट्रक्टिव है, स्टार्टिंग में अगर सेट हो गया तो बड़ी इनिंग खेल के जाएगा और सीधा अपने दम पे मैच को चेंज कर सकता है। या कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर करना है स्टर्लिंग को।
बाकी यहाँ पे अगर बात किया तो आर का मतलब राइट हैंड बैट्समैन और एल का मतलब लेफ्ट हैंड बैट्समैन। बाकी है एंड्रे फ्लेचर जो कि वेस्ट इंडीज का ओपनर है, अब तो इंटरनेशनल मैच पे खेलता नहीं है, बट आपने देखा होगा अभी सीपीएल में ओपनिंग करता है और सीपीएल में परफॉर्मेंस भी उतनी अच्छी तो नहीं रही थी, बट स्टिल देखे तो कहीं ना कहीं ऐसा प्लेयर है कि जिसने पास्ट में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करा, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेल चुका है वेस्ट इंडीज़ के लिए, तो इसको ध्यान में रखते हुए अपनी टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो एंड्रे फ्लेचर को। और मैं बोलूँगा टी टेन मैच में आप टॉप थ्री या टॉप फोर के प्लेयर को मिस मत करना, क्योंकि दस ओवर में नीचे वालों की अगर टॉप ऑर्डर में से एक आधा प्लेयर चल भी जाता है तो फिर नीचे वालों की बैटिंग नहीं आती है, तो इसलिए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन का लेना बहुत जरूरी है, खासकर से ओपनर्स का। बाकी यहाँ पे अगर बात करें वसीम मोहम्मद जो कि यूएई के लिए ओपनिंग करता है, आपको पता ही होगा, आपने देखा होगा वर्ल्ड कप में भी अच्छा बैट्समैन है, टेक्निकल साउंड बैट्समैन है, ले सकते हो। और इससे पहले बारह या तेरह बॉल में हाफ सेंचुरी कर चुका है पहले भी ये Abu Dhabi t10 में। बाकी है ऑन मॉर्गन जो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, टीम में कंसीडर कर सकते हो, और इंग्लैंड का कैप्टन रह चुका अंडर और, और, और जो दो हज़ार उन्नीस वर्ल्ड कप जीता था वो मॉर्गन कैप्टनसी में जीता था। अब इंटरनेशनल से रिटायरमेंट ले चुका है और थोड़ा इंटरनेशनल से अब दूर है, बट अभी रिसेंट में जो हंड्रेड करके टूर्नामेंट हुआ था उसमें बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आई थी ऑन मॉर्गन की और अच्छी फॉर्म में नजर आया था। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है रोमारियो शेफर्ड जो कि वेस्ट इंडीज़ का ऑलराउंडर है, मीडियम फास्ट बॉलिंग करता है, प्लस बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करेगा, बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट करेगा। मुझे एक्सपेक्टेड है दो ओवर डालेंगे, जिन प्लेयर के आगे मैंने दो ओवर लिखा है तो मुझे लगता है वो दो ओवर डालेंगे, और जिनके आगे एक लिखा है तो वो एक ओवर डालेंगे। टी टेन मैच में आपको पता है एक बॉलर मैक्सिमम दो ओवर डाल सकता है। बाकी मुझे एक्सपेक्टेड है कि यहाँ पे शेफर्ड दो ओवर डालेगा और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करेगा। बाकी क्योरन पोलार्ड रिटायरमेंट ले चुका है। यहाँ पे अगर बात की जाए तो मुंबई मतलब बोलोगे मुंबई इंडियंस के लिए खेलना छोड़ दिया यहाँ पे पोलार्ड ने, और अब बोल सकते हो कि पोलार्ड का काफ़ी टाइम से अच्छी परफॉर्मेंस भी निकल के नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा इग्नोर करके जाने वाला हूँ पोलार्ड को अपनी टीम में। बाकी यहाँ पे है Stuart Binny, right hand batsman, medium fast bowler, और अपनी टीम में कंसीडर करना है तो मेरे लिए ख्याल से स्मॉलिंग में उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, क्योंकि भले ही अभी लीजेंड करके जो लीजेंड करके लीजेंड करके जो टूर्नामेंट होता है रोड सेफ्टी टूर्नामेंट, उसमें इंडिया लीजेंड्स के लिए खेला था, जहाँ पे देखा जाए तो अच्छी परफॉर्मेंस रही थी, बट वहाँ पे थोड़े रिटायर प्लेयर थे, यहाँ पे थोड़े इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर है, तो कहीं ना कहीं उतना ईजी नहीं रहेगा, और चांस ही मिल जाए बैटिंग का तो बहुत बड़ी बात है। अगर डालेगा भी तो मैक्सिमम एक ओवर डालेगा, ज़्यादा ओवर की एक्सपेक्टेशन नहीं है। बाकी जॉर्डन थॉम्पसन टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट बोल सकते हो, ऐसे टूर्नामेंट्स के लिए परफेक्ट बॉलिंग करता है और उसके पास सारी वैरायटीज है, टीम में मिस मत करना बिल्कुल भी। बाकी इसका हंड्रेड वाला टूर्नामेंट और जो इंग्लैंड का डोमेस्टिक होता है टी ट्वेंटी ब्लास्ट बहुत बढ़िया जाता है, हर टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्मेंस करता है Jordan Thompson. Medium fast bowler है, वैरायटीज है इसके पास सारी बॉलिंग में, और स्लोअर वन कटर सब डालता है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है Akeal Hosein left arm orthodox खेलता है वेस्ट इंडीज के लिए। वर्ल्ड कप उतना अच्छा नहीं रहा था इस बार इसका अकील हुसैन का, और मुझे लगता है कि एक आधा ही ओवर एक्सपेक्टेड है, दो ओवर की पूरी वैसे मुझे उम्मीद तो नहीं है, बट करेगा तो एक आधा ओवर कर सकता है Akeal Hosein, left arm orthodox spin bowler. बाकी है वहाब रियाज फास्ट बॉलर, दो ओवर डालेगा क्योंकि डेथ ओवर से बॉलिंग करता है, यॉर्कर वगैरह डाल लेता है, पाकिस्तान का फास्ट बॉलर है। कैसरिक विलियम्स और यहाँ पे जॉर्डन थॉम्सन, जिन पे मुझे लगता है कि जिनके पास वेराइटीज़ है, जिनकी जो के पास बहुत सारी वेराइटीज़ है, कटर डालते हैं, स्लोअर वन डालते हैं, बैक टू द हैंड डालते हैं, नकल बॉल डालते हैं, सारी वेराइटीज इनके पास है। तो ये दो बॉल थोड़े बॉलर जो है मुझे लगता है दो दो ओवर पूरे कंफर्म कंप्लीट करेंगे और विकेट लेके जरूर देने की कोशिश करेंगे थॉम्सन और कैसरिक विलियम्स। बाकी अगर बात की जाए बेंच में, तो यहाँ पे अगर बात की तो बेंच में आजम खान के बारे में, तो पाकिस्तान का प्लेयर है और अभी सीपीएल में परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही थी आजम खान की, राइट हैंड बैट्समैन है, बट मुझे लगता है शायद कोई चांस बन नहीं पाएगा। अगर बनता भी है तो मिडिल ऑर्डर पे खेलेगा और मिडिल ऑर्डर पे फिर मुझे लगता है कि उतना कोई चांस नहीं रहेगा, या तो टीम बिन्नी को बाहर बिठा के यहाँ पे आजम खान को खिला सकती है। बाकी यहाँ पे है F Mohammad, leg spin bowler, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी यहाँ पे Hartley, left arm orthodox, England के डोमेस्टिक सर्किट में खेलते और हंड्रेड करके टूर्नामेंट जो था इसमें इनकी टीम फाइनल में पहुंची थी और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही थी यहाँ पे हार्टली की। बाकी यहाँ पे है Ravi Rampaul, fast bowler, West Indies का फास्ट बॉलर है और अभी रिसेंट सीपीएल यहाँ पे काफ़ी विकेट्स निकाले थे रामपॉल ने, तो इसके पास भी वैरायटीज है, बट ऑलरेडी इनके पास क्वालिटी फास्ट बॉलर है, तो शायद मुझे लगता है बाहर बैठने की जरूरत पड़ सकती है यहाँ पे रावी रामपॉल, या तो फिर टीम कैसरिक विलियम को ही बैठा सकती है। बाकी यहाँ पे है नाविद लेग स्पिन बॉलर और यहाँ पे है M Khan fast bowler and Pabreza fast bowler. Important player बोलोगे तो मेरे टॉप थ्री तो इंपॉर्टेंट बनेंगे और आप वसीम मोहम्मद को भी इंक्लूड कर सकते हो। मॉर्गन, शिफर्ट, पोलार्ड मेरे शायद उतना इंपॉर्टेंट ना रहे। बाकी जॉर्डन थॉम्सन, रियाज और यहाँ पे विलियम्स पे इंपॉर्टेंस बनाए रखना और दो दो ओवर जो डालेगा उनके आगे दो दो ओवर लिखे हुए हैं, जो एक एक डालेंगे उनके आगे एक्सपेक्टेड है ये डालेंगे। bt की टीम के बारे में बात किया तो पॉसिबल playing 11 ये रहने वाले हजरतुल्लाह ज़ज़ाई आपको लेफ्ट हैंड बैटिंग करेगा और ओपनिंग करेगा। अफगानिस्तान का भी मैंने स्क्वाड देखा जो कि परसों ही इनका शायद 25 तारीख को वनडे मैच है श्रीलंका के साथ, उसमें स्क्वाड में देखा तो नाम नहीं था, तो डेफिनेटली अवेलेबल रहेगा। लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, अगर खेलेगा तो एक्सपेक्टेड है कि ओपनिंग करेगा। वर्ल्ड कप में फ्लॉप रहा था यहाँ पे हजरतुल्लाह ज़ज़ाई, तो उम्मीद करते हैं अगर खेलेगा तो अच्छा खेल सकता है, क्योंकि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में आयरलैंड के अगेंस्ट, I think Ireland के अगेंस्ट ही 162 स्कोर किया था यहाँ पे जजाई ने, तो डिस्ट्रक्टिव प्लेयर है और थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म जरूर है, बट टी ट्वेंटी टी टेन जैसे मैच में आप इग्नोर नहीं कर सकते। बाकी छः बॉल पे छह छक्के का रिकॉर्ड भी यहाँ पे हजरतुल्लाह जजाई के अफगानिस्तान के डोमेस्टिक सर्किट में। बाकी यहाँ पे अगर बात किया तो Evin Lewis left hand batsman, world cup उतना अच्छा नहीं रहा था और सीपीएल भी उतना कुछ खास नहीं रहा था, फिर भी ये ओपनिंग करेगा तो लेना, क्योंकि टी टेन मैच और मैं इग्नोर नहीं करना चाहता, क्योंकि एवन लिविस ऐसा प्लेयर है अगर दो चार ओवर भी टिक गया तो तीस चालीस रन करके दे सकता है।
बाकी है Colin Munro T twenty specialist और रोहित शर्मा के बाद इंटरनेशनल में तीन सेंचुरी बनाने वाला प्लेयर, और इसके पास वो सारी कैपेबिलिटी, बट अब इसको इंटरनेशनल टीम में इंक्लूड नहीं करते। बट मैं स्टिल बोलूँगा कि यहाँ पे मुनरो को मिस मत करना, क्योंकि टी ट्वेंटी जैसे फॉर्मेट में और या फिर टी टेन जैसे फॉर्मेट में बहुत डेंजरस प्लेयर है Colin Munro, left hand batsman है। तो एक चीज़ नोट कर पा रहा हूँ, इनके पास काफ़ी लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, रज़ाई हो गया, एविन लेविस हो गया, मुनरो हो गया। तो चाहे तो टीम जो अपोनेंट टीम है वो एक ऑफ स्पिनर के साथ भी जा सकती है, क्योंकि लेफ्ट हैंड बैट्समैन के अगेंस्ट ऑफ स्पिनर को अगेंस्ट लाया जा सकता है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है जॉ, जॉ क्लार्क जो कि इंग्लैंड का प्लेयर है और राइट हैंड बैट्समैन है। हंड्रेड वाला टूर्नामेंट इस साल इतना अच्छा नहीं रहा था, आउट ऑफ फॉर्म नजर आया था, तो शायद उस फॉर्म की वजह से आप ड्रॉप कर सकते हैं, बट आपके विकेट कीपिंग में और कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं ज़्यादा अच्छा, तो इसलिए आप इसी के साथ जाना। बाकी बैन कटिंग के बारे में अगर बात की जाए तो 2016 में आपको आईपीएल याद होगा, जो जीता था फाइनल बेंगलोर के अगेंस्ट, उसमें बैन कटिंग का ही हाथ था हैदराबाद को जिताने में, तो काफ़ी कंप्लीट ऑलराउंडर है। और बिग बैश में आपने खेलते हुए देखा होगा, ऑस्ट्रेलिया के लिए इंटरनेशनल लेवल पे खेलते हुए देखा होगा, तो टीम में कंसीडर कर सकते हो, बट काफ़ी लंबे टाइम से उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाती है और कटिंग को, बट इग्नोर मत करना। अगर आप नहीं करते स्मॉल लीग में ट्राई तो मिनी ग्रैंड लीग वगैरह में जरूर ट्राई करना। इसके पास इस बॉलिंग में काफ़ी सारी वैरायटी, राइट हैंड बैट्समैन और राइट हैंड फास्ट बॉलर है। शाकिब अल हसन से बहुत एक्सपेक्टेशंस रहती है, बट ये टी टेन फॉर्मेट है, देखता है कि टी टेन में यहाँ पे शाकिब कैसे खेलेगा। पहले शायद मैंने कभी शाकिब को टी टेन जैसे फॉर्मेट में खेलते हुए देखा नहीं है, और एक्सपेक्टेड है एक या दो ओवर करेगा, साथ ही साथ मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेगा, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, टीम का कैप्टन रहने वाला शाकिब। बाकी यहाँ पे है Lewis Gregory, right hand batsman और फास्ट बॉलर, और एक रन मारा। और यहाँ पे ध्यान रखना है, रिसेंट में जो हंड्रेड करके टूर्नामेंट इंग्लैंड में हुआ था, उनका जो फाइनल टीम जीती थी और उनका कैप्टन भी यहाँ पे ग्रेगरी ही था। ध्यान रखिए ट्रेंट रॉकेट्स का, तो ग्रेगरी ने मैच विनिंग इनिंग खेली थी, अपने दम पे मैच जिताया था लास्ट में, तो कहीं ना कहीं ग्रेगरी के पास वो फिनिशिंग एबिलिटी है, मीडियम फास्ट बॉलिंग कर लेता जरूरत पड़ने पे, पर थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे करता है। बाकी बैनी होवल ऐसा बॉलर है जो छोटे रन से बॉलिंग करता है, बट इसके पास सारे बैग ऑफ ट्रिक्स बोल सकते हो, बहुत वैरायटीज है बॉलिंग में, विकेट निकाल के देने वाला बनता है। आमिर को तो मिस मत करना, बहुत अच्छा सीपीएल सीजन रहा था और दबा के विकेट निकालते, तो इग्नोर मत करना। लिन्नट इंग्लैंड का ही प्लेयर है, लेफ्ट आर्म और चाइना मैन बॉल डालता है। चाइना मैन का मतलब हो गया कि जैसे कुलदीप यादव करता है इंडिया के लिए, वैसे ही बॉलिंग करता है लेफ्ट आर्म चाइना मैन, एक या दो ओवर डाल सकता है। बाकी जेक बॉल हंड्रेड वाला टूर्नामेंट बहुत अच्छा रहा था, बहुत अच्छी डेथ ओवर से बॉलिंग करता है। आमिर के साथ डेफिनेटली डेथ ओवर्स में यहाँ पे जेक बॉल ही बॉलिंग करते हुए नजर आएगा। कौन कितने ओवर करेगा मैंने उनके आगे लिखा हुआ है। बेंच में नूरुल हसन जो कि बांग्लादेश का प्लेयर है, आपने देखा होगा जो इंडिया के साथ बांग्लादेश का मैच हुआ था वर्ल्ड कप में, उसमें एंड तक जो खेला था वो नूरुल हसन ही था। Yasir Kaleem right hand batsman, आपने अब वो जो यूएई के डोमेस्टिक टूर्नामेंट होता है उसमें आपने कई बार देखा होगा या कलीम को खेलते हुए, काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, बट चांस कम है। सूर्य ओपनिंग करता है यूएई के लिए, बट इसका वर्ल्ड कप बहुत बेकार रहा था और अच्छी फॉर्म में नहीं है, तो मुझे लगता है भारी बैठेगा। उमेर अली एक ऑलराउंडर है, medium fast bowling plus right hand batting कर लेता है। रोहन मुस्तफ़ा यूएई का सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है, देखते टीम किस जगह पे खिलाती है, अगर टीम चाहे तो खिला सकती है, उसके लिए टीम किसी को यहाँ पे टीम को बाहर बिठाना पड़ेगा।
तो देखते टीम किसको बाहर करती है, ऑलराउंडर है। बाकी यहाँ पे है मथीशा पतिराना जो कि श्रीलंका का फास्ट बॉलर है, श्रीशांत फास्ट बॉलर, और इंडिया का पता होगा इंडिया का फास्ट बॉलर है आपको श्रीशांत, ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे है मृत्युंजय चौधरी जो कि एक फास्ट बॉलर है, आपने बांग्लादेश के लिए डोमेस्टिक सर्किट में खेलते हुए देखा होगा, बांग्लादेश प्रीमियर लीग में खेलते हुए देखा होगा, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है। इंपॉर्टेंट टॉप प्लेयर्स कटिंग को भी कंसीडर कर सकते हो, शाकिब, होवेल और आमिर। और यहाँ पे जैक बॉल पे भी नजरें बनाए रख सकते हो क्योंकि आमिर के साथ डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा। बाकी बेंच में भी काफ़ी अच्छे अच्छे नाम बैठे हुए हैं। यहाँ पे है मुस्तफ़ा, श्रीशांत। श्रीशांत थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है, देखते हैं कि टीम खिलाती नहीं खिलाती। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ, आपके साथ यहाँ पे तीन ग्रैंड लीग की टीम शेयर कर रहा हूँ। मुझे लगता है काफ़ी चेंजेस होने के चांस रहते हैं बैटिंग ऑर्डर में, तो फिलहाल टेम्परेरी टीम दे रहा हूँ, आप टीम को सेव करके रखना। अगर कोई चेंजेस होता है एक्सपेक्टेड तो मैं टेलीग्राम पे आपको ग्रैंड लीग की टीम भी दे दूंगा, बाकी स्मॉल लीग की टीम तो टेलीग्राम पे दूंगा ही। बाकी मेरी जो इन्वेस्टमेंट रहेगी वो vision11 ऐप पे रहने वाली है। दो साल से ऊपर हो गया, ढाई साल होने वाले खेलते हो, बहुत अच्छी विनिंग्स और अर्निंग्स करिए, तो आप भी इस ऐप में खेल के अच्छी खासी विनिंग्स और अर्निंग कर सकते हैं। इस ऐप का लिंक आप जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम एज ऑलवेज रहने वाला है, doctor D O C T O R. Refer code doctor डालोगे तो आपको एक तो फ्री का बोनस मिल जाएगा, दूसरा Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐप में। तो रेफर कोड का जरूर यूज़ कर लेना साइन अप करते हो, जैसे मैंने आपको बताया। मेरी स्मॉल लीग की टीम जो रहेगी वो ये रहेगी, इसमें एक चेंज कर सकते हो। मैंने यहाँ पे लिया है क्लार्क को क्योंकि आजम खान की खेलने के बहुत कम चांस है और क्लार्क से बढ़िया ऑप्शन आपको कोई मिलेगा नहीं। कलीम खेलेगा नहीं, नूरल अगर खेलेगा तो मिडल ऑर्डर पे खेलेगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी मैंने स्टर्लिंग, मुनरो, यहाँ पे लेविस और फ्लेचर चारों ओपनिंग या फर्स्ट डाउन पे खेलेंगे। जजाई से भी एक्सपेक्टेशन है, अगर जजाई खेलेगा ना तो फिर मैं यहाँ पे शिफर्ड या फिर मैं बैनी होवल को किसी को ड्रॉप करके यहाँ पे मैं जजाई के साथ जाऊंगा। ध्यान रख के चलना, अगर जजाई खेलेगा ओपनिंग या फर्स्ट डाउन पे खेलेगा, चूरी सूरी अच्छी फॉर्म में नहीं है, मोहम्मद के साथ जा सकते हो मिनी ग्रैंड लीग में, और मॉर्गन भी एक आपके लिए अच्छे पिक बनेगा, बट मुझे लगता है सेकंड डाउन तक खेलेगा या थर्ड डाउन पे खेलेगा। बाकी मैंने शाकिब को लिया, शिफर्ड को लिया, यहाँ पे मैं थोड़ा जो विकेट टेकर बॉलर होवेल के साथ गया, आप यहाँ पे होवेल को ड्रॉप करके कटिंग के साथ जा सकते हो, पोलार्ड को प्रेफर कर सकते हो, या फिर extra bowler Kesrick William, Jake Ball, इनको प्रेफर करना चाहो तो कर सकते हो, ये कुछ अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। शायद मैं जैक जेक बॉल को भी ले सकता हूँ। बाकी ये रावी रामपॉल यहाँ पे टीम, रावी रामपॉल यहाँ पे मुझे लगता है बाहर बैठेगा। यहाँ पे काफ़ी प्लेयर्स जो है आपको बता दिया मैंने, उसमें ऑलमोस्ट सबकी एक्सप्लेनेशन आपको मैंने फुल दिया है। कैप्टन जो मेरा रहेगा वो रहेगा यहाँ पे शाकिब, वाइस कैप्टन मेरा रहेगा यहाँ पे पॉल स्टर्लिंग। हो सकता है कि मैं कैप्टन भी चेंज कर दूँ क्योंकि टी टेन मैच में शाकिब की बैटिंग आएगी भी तो उतना डेंजरस बैट्समैन नहीं है, तो फिलहाल आप कैप्टन मान के चलो फिर भी सेफ के लिए ये रहेगा। वाइस कैप्टन या कैप्टन से आपके बहुत सारे ऑप्शन है, Andre Fletcher, Colin Munro, Evin Lewis, Paul Stirling, तो इनको ट्राई कर सकते हो, ध्यान रख के चलना। ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम वन हो जाएगी आपके लिए, ये ग्रैंड लीग की टीम टू हो जाएगी आपके लिए, ये ग्रैंड लीग की टीम थ्री रिस्की हो जाएगी, बहुत रिस्क लेके ना ये टीम थ्री। बाकी मैं स्मॉल और ग्रैंड लीग की final team after toss Telegram पे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जैसे बताया तो मिलते हैं फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।